हलो एवरिवान वेलकम बैक टो अनदर न्यू व्लॉग मैं आप लोग को आज फिर से पूरी से स्वागत करती हूँ तो आज भी हम लोग जगनाजी की दर्शन करेंगे और कल रात में मतलब लास्ट व्लॉग में आप लोग उने देखा के रात में हम लोग जगनाजी का चांब से सो के उठें और उसके बाद ब्रैक्फस के करके हम लोग सीधा जा रहे हैं अभी रैडी होके लंज करने और डाफिनिटली हम लोग वेज ही खाएंगे तो चलिए हम लोग आ गया है पारी जात में यहा पे हम लोग करेंगे लंज और हम लोग उने ओर दे दिये है वेज थाली और एबी और पापा खाएंगे रोती तो इसलिए हम लोगों ने दो दो थाली मंगवाएं और साथ में यहाँ पे है बटर नान और पनीर का एक आइटिम भी हम लोगों ने और किये हैं तो यही था आज का लंच तो लंच करने के बाद अर्राम से धीरे धीरे करके हम लोग मंदिर के तरफ जाएंगे मंदिर जाते जाते हम लोग का शाम हो जाएगा क्योंकि अभी तीन सारे तीन बज रहे हम लोग लंच कर रहे हैं हम लोग देर से उठे हैं आप लोगो तो पहले ही बताए कि कल रात सोते सोते हम लोग का दो बज गया था मम्मी भी बोली कि थोड़ा सा रेस्ट करके ही निकल कर देश हम लोग मंदीर के तरफ दिरी दिरे बढ़ रहे हैं और यहाँ पे बहुत अच्छा भगवान जी का दर्शन हुआ तो चलिए धीरे धीरे करके एकदम बिल्कुल धीरे धीरे हम लोग मंदीर के तरफ आगे बल रहे हैं और यहाँ पे दूर से हम लोग पूरी जगना धाम जो है वो देख पा रहे हैं तो हम लोग आटो करके आ गए हैं उसके बाद हम लोग पैदल चलके ही जाएंगे और यह पूरी तरह से नीम की जो लकड़ी है उसी से बनाया जाता है मतलब एकदम ओरीजिनल नीम की लकड़ी से बनाया जाता है तो बहुत अच्छा लगा और देखिए हम लोग फिर मंदीर के पास आ गए है और जगनाजी को आप लोग फिर से दर्शन कीजिए रत में क्योंकि आज रात बारा बजे के बाद जगनाजी मंदीर के अंदर चले जाएंगे तो इसलिए आज ही ऐसा दर्शन होगा लास डे है आज इसी तरह रत में जगनाजी का दर्शन करने के लिए इसलिए ये मौका हम लोगोंने दोवारा नहीं गवाए हम लोग फिर से आ गए है जगनाजी के दर्शन के लिए और यहाँ पर आके आज हम लोग करेंगे दीबदान क्योंकि लास्ट टाइ मतलब कल जब आए थे तो हम लोग उने बस दर्शन करके चले गए थे और बहुत रात हो गया ता फिर बारिश भी हो रही थी तो इसलिए हम लोग दीबदान नहीं कर पाए तो इसलिए आज हम लोग स्पेशली आए है जगनाजी बलराम जी और शुहत् अफराज जी को दीबदान करेंगे तो सबसे पहले हम लोग दर्शन कर लेते हैं पूरी बहुत ही हमीजिग होती है जब ही हां पे हम आऊ आते हैं तो जब कि जखनदों जय जगन्नाद डिए है आए आसक सावए इसलिए जये जगन्हान। बाइब चलिए दिरे दिरे आगे बधते हैं दीवदान की जगा है वो थोड़ी सी दूर में हैं इसलिए चल के जाना पड़ेगा देखिए हम लोग यहां पर आ गये हैं कितना सारा दिया एक साथ चल रहे हैं चालो पापी चालो एडिकेट तो तुमी देवे यहाँ पे दीबदान करने के लिए आप लोगों को जगा जगा वो दिया मिल जाएगा और हर एक पॉइंट में आपको वो दिया मिल जाएगा तो चलिए हम सब लोग दीबदान करते हैं भागवान जी के पास हम लोग प्रार्थना करते हैं मैं भी प्रे करूँगी मेरे पूरे जो यूट्यूब इंस्टा और फेस्वूप फैमली है मैं सब के लिए प्रे करूँगी और आप लोग जगना जी का दर्शन कैसे किये विल्कुल बताना मुझे कामेंट कर दिया और जो लोग इस साल पूरी नहीं जा पाए उनके लिए मैं ये वीडियो डेडिकेट करती हूँ और सब के लिए मैं प्रेय करती हूँ तो चलिए मैं दीवदान कर लेती हूँ आप लोग बने रहें मेरे वीडियो के साथ करने के कारण हम लोग को डर था कि ये दिया मतलब बार बार बुझ जा रहा था तो इसलिए हम लोग जल्दी से जल्दी प्रेयर करके हम लोग आराम से इसको रख दिये हैं और इतना सारा दिया एक साथ जल रहा था कि वो जगा में पूरी तरह से एकदम मतलब भर गया था तो रखने का भी जगा नहीं था तो हम लोग ढूल ढूल के फाइनली एक साथ तीनों मिल के एक ही जगा में दिया रख पाए तो चलिए दीवतान हो गया प्रेयर हो गया आप बारी है यहां से जाने की बहुत अच्छा दर्शन हुआ आई होब के आप लोग भी अच्छी से दर्शन किये मेरे वीडियो के थ्रू तो चलिए धीडीडीरे करके यहां से निकलते हैं कुई श्रीधाम से और कल हम लोग जाएंगे थोड़ा सा साइड सीन विजिट करने जो नेक्स व्लॉग में आप लोग को देखने को मिलेगा फिलहाल जगनाजी की दर्शन की जो प्लैन था हम लोग का वो सक्सेसफुली कम्प्लीट किये हम लोग अब हम लोग ऑटो पकट के जाएंगे सीधा सी बीच के तरफ थोड़ा सा मार्केटिंग शॉपिंग वगेरा करेंगे और यहां पर हम लोग बोल रहे थे कि लाठी जो होता है ना लकडी का वुड़न जो स्टिक होता है वो हम लोग ढून रहे थे मम्मे के लिए वो लाठी लाठी काम मिलता है वो लाठी? लाकडी मतलो ऐसे-चै करके जो लुड़े के चलता है तो चलिए अभी फिलहाल हम लोग सीबीच के पास आ गए और आते ही हम लोग तूट पड़े हैं जाल मूरी के तरफ तो चलिए यहां पर हम लोग अभी थोड़ी देव तक बैठेंगे सीबीच का नजारा लेंगे क्योंकि आज ही शाम का मौका है इसके बाद कल हम लोग साइड सीन के लिए जाएँगे और उसके बाद दूसरे दीन जो है वो हम लोग सीबा कोल्कता पहुँचेंगे फिलहाल हम लोग यहां पर सीबीच का नजारा इनज्यॉई करते हैं और आप लोग असे मिलते हैं नेक्स ब्लॉग में आप लोग का मिन में ज़रूर बताना के पूरी व्लॉग आप लोग को कैसी लग रही है तो मेरे साथ साथ आप लोग भी सेवीच का जो वाइब है वो एंजॉय कीजिए मिलते हैं नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए टेक यह स्टे सेफ और स्टे टून बाबाई जय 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 गननात क्सक्तर बाइब है अ अजय जय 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 जाज सांच, कैसे बताना से प्लॉग इंग हम तेक्स वूरी आपेंगा, कि यार्च भ्लॉग रखेंगा, कि यार्त वाद नेको उस्टेघ्ट है, जड़ एसे कि आपए भ्लॉग, जब तो जए जगको ऑनना सुन पोग लोग रखें